हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का fab english पर। मैं हूं भूमिका चौहान और आज पढ़ेंगे विलियम डगलस के उस डर के बारे में जिसने उनको काफी दिनों तक परेशान किया। जी हाँ, Flamingo का हमारा चैप्टर deep water जो लिखा है विलियम डगलस ने, जिनका जन्म हुआ था 1898 और डेथ हुई थी 1980 में। अगर ऐसी अब क्या चीज है जिसको विलियम डगलस ने काफी सालों तक डराया, भाई साहब बचपन से लेके जवानी तक डराया। गहरा पानी, अब गहरे पानी से किसी को कैसे डर लग सकता है? लग सकता है ब्रो, जिसे तैरना नहीं आता हो उसकी तो फट जाएगी, बहुत बुरा हाल हो जाएगा, राइट। तो इंग्लिश क्लास है, सेशन टू है with teacher Bhumika about the chapter. ये जो आपको एक खूबसूरत से महोदय दिख रहे हैं, ये कौन है? ये विलियम डगलस है। एंड चैप्टर के बारे में मैं आप लोगों को पहले ही बता देती हूँ थोड़ा सा। Deep water ने excerpt from of man and mountains, मतलब कि एक अंश लिया गया है कहां से, ऑफ मैन एंड माउंटेन, इनके जो लेख था, इनका जो वर्क था, उसमें से एक छोटा सा पार्ट लिया गया है। Is a psycho analytical study of fear. Psycho analytical कहने का मतलब है कि एक मनोवैज्ञानिक टाइप की जो एक स्टडी होती है ना, किस चीज की, डर की, ठीक है, उससे रिलेटेड ये पूरा चैप्टर है ऑफ मैन एंड माउंटेन्स, जिसके अंदर ये एक विलियम डगलस की आ, आप बीती है, ठीक है, जो उनके साथ हुआ लाइफ में वो उन्होंने बताया है। It reveals how fear can paralyze a normal person mentally and also the ways to overcome it. ये कहानी हमें बताएगी कैसे डर एक इंसान को पैरालाइज कर सकता है, मतलब पैरालाइज एज इन लकवा मार सकता है, मतलब आपके हाथ पैर काम नहीं करेंगे डर में, ठीक है। किसी भी चीज से अगर आपको डर लगता है, that means that means what, कि आप उस चीज को करने के लिए, मतलब आपको ऐसा लग जाता है कि ओ my God अब नहीं हो रहा है मुझसे, आपके हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, एकदम काम करना बंद कर देते हैं, राइट। तो इस चैप्टर के अंदर यही बताया जाएगा कि कैसे डर आपको पैरालाइज कर सकता है और वो क्या तरीके हैं जिससे आप इस डर को पूरा कर सकते हैं, पूरा मतलब उभर सकते हैं, ओवरकम कर सकते हैं लाइफ में। आप लोग मुझे कमेंट्स करके जरूर बताइए कि आपको जिंदगी में किस किस चीज से बहुत ज्यादा डर लगता है, ठीक है, तो मुझे भी पता चले मेरे बच्चे किस चीज से डरते हैं, राइट। चलो, so the lesson emphasizes the significance of one's desire to fulfil one's passion. ये चैप्टर जोर देता है किस चीज की इंपॉर्टेंस पर, सिग्निफिकेंस, इंपॉर्टेंस, महत्वपूर्णता ऑफ वंस डिजायर, एक इंसान की इच्छा, टू फुलफिल वंस पैशन, कि आप कोई एक चीज पूरे जुनून के साथ करना चाहते हो लेकिन आप क्या नहीं कर पा रहे, अपने डर की वजह से उस चीज को नहीं कर पा रहे।
Supported by meticulous planning and the never say die attitude. अब supported by meticulous, meticulous planning मतलब आप कैसे उस चीज को ओवरकम कर सकते हो, अपने पैशन को फॉलो कैसे कर सकते हो, आप बढ़िया प्लानिंग के साथ फॉलो कर सकते हो कि यार मैं एक प्लान करता हूं, ठीक है, ये चीज मुझे डरा रही है तो मुझे अब इससे उभरना तो पड़ेगा ही ना। एक, एक बहुत ही, अ, अ, महान इंसान ने एक बहुत ही महान बात कही, मुझे इस इंसान का नाम नहीं याद आ रहा, बट क्या कहा उसने कि जो भी चीज तुम्हें चाहिए ना वो डर के उस पार है। Everything you want is on the other side of fear. तो यस, अब प्लान तो करना पड़ेगा ना डर के उस पार जाने के लिए, डर को पीछे छोड़ने के लिए। तो बस उसी प्लानिंग के बारे में ये चैप्टर है, कैसे विलियम डगलस ने प्लानिंग की अपने डर पे काबू पाने के लिए, उससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। कैसे एटीट्यूड के साथ आप उस डर पर काबू पा सकते हो, a never say die attitude. Never say die attitude क्या होता है? You don't give up और get discouraged no matter what, कि चाहे कुछ भी हो जाए आप ना तो डिस्करेज हो रहे हैं, ठीक है, मतलब आपका जो करेज, आपका जो साहस है वो खत्म नहीं हो रहा उस डर की वजह से, और ना ही आप गिव अप कर रहे हैं चाहे कुछ भी हो रहा है। यही चीज हम इस चैप्टर से सीखेंगे। इस चैप्टर से ना बहुत बढ़िया चीजें आपको सीखने के लिए मिलेंगी, ध्यान जरूर दीजिएगा। विलियम डगलस के साथ हुई भी बड़ी बड़ी चीजें, मैं आपको बताऊंगी, मजे आएंगे, ठीक है। सो, uh, टाइटल दिया हुआ है Deep Water, और ये बिल्कुल बढ़िया टाइटल है, सूट करता है इसको, जस्टिफाइड है, क्योंकि ये रिवील करता है deep psychological imprint of fear in author's mind. क्या, क्या भाई साहब जबरदस्त बात बोल दी इसने, क्या बात बोल दी। ये क्या रिवील करता है? ये रिवील करता है डीप साइकोलॉजिकल इम्प्रिंट, एक गहरा मानसिक छाप, एक गहरी मानसिक छाप किस पर, किस चीज की, डर की, किस पर, ऑथर के दिमाग पर। तो टाइटल दिया है Deep Water, गहरा पानी, गहरे पानी से ही डर लगता था। तो डीप वर्ड हमें कहीं ना कहीं बताता है उस डीप फियर के बारे में जिसका प्रभाव, जिसका इम्प्रिंट, जिसकी छाप उनके दिमाग पर बनी रही काफी सालों तक। ओके, बढ़ जाते हैं आगे। बैकग्राउंड क्या है कहानी का? In his autobiographical, oh my goodness, या no white, yes, so in his autobiographical account Deep Water. अब ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट बोला गया है, दैट मींस ये कहानी एक ऑटोबायोग्राफी की तरह है, एक आत्मकथा की तरह है, जिसके अंदर विलियम डगलस के बारे में बताया गया है। रिकलेक्ट्स, याद करते हैं, अ हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस, एक बहुत भयानक डरा देने वाला अनुभव of drowning at the YMCA swimming pool during his childhood. और वो क्या था? वो था YMCA, Young Men's Christian Association, Young Men's Christian Association. यहां पर वो एक पूल था जहां जाया करते थे वहां पर उनके साथ एक भयंकर एक्सीडेंट हुआ और वो एक्सीडेंट क्या था बताएंगे आपको जरूर, ठीक है, उसके बारे में। और उस, उस, उस इंसिडेंट के बाद वो, वो मतलब कई सालों तक बहुत बुरी जिंदगी जीते रहे। देखते हैं क्या होता है। So the incident left a deep psychological imprint in his mind. अब उसने काफी ज्यादा बुरी छाप छोड़ दी थी, ठीक है, उनके दिमाग पर। And he was so terrified that he avoided water for a long time. और वो इतना ज्यादा डर गए थे कि उन्होंने पानी को काफी लंबे समय तक अवॉइड रखा, ठीक है। The entire episode emphasizes how courage and determination help an individual to accomplish his goal. पूरा ये जो एपिसोड होगा जो हम पढ़ने वाले हैं, मैं आपको ये सब चीजें स्टार्टिंग में इसलिए बता रही हूँ कि आपके दिमाग में ऑलरेडी एक बैकग्राउंड, एक प्लॉट हो स्टोरी का कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट होता है, चैप्टर एक बेटर वे में समझ में आता है। So individual to accomplish his goal, accomplish मतलब पूरा करना, कि कितना करेज, कितनी दृढ़ निष्ठा लगती है अपने जो दिमाग में सोच लिया उसको पूरा करने में। The incident taught Douglas the larger meaning of life. और इस इंसिडेंट ने कहीं ना कहीं डगलस को क्या बताया, जिंदगी का एक लार्जर मीनिंग। कहने का मतलब होता है ना कि आप जब अपने डर पर काबू पा लेते हो तो तब जिंदगी जीने का जो मजा है वो उन्होंने कहीं ना कहीं सीखा, राइट। सो, uh, थीम जो है वो है साइकोलॉजिकल एनालिसिस ऑफ फियर। क्या है? साइकोलॉजिकल, मनोवैज्ञानिक एनालिसिस, एक तरीके से मानसिक तौर पे अगर हम एनालिसिस करें किसका, डर का, ठीक है। ऑथर है विलियम डगलस। अब स्टार्ट हो जाता है हमारा चैप्टर। अब विलियम डगलस के साथ क्या हुआ स्टार्टिंग में अगर मैं आपको बताऊं तो विलियम डगलस ने चूज किया, author's plan to learn how to swim. Author ने क्या प्लान किया? ऑथर ने प्लान किया कि यार मैं तो तैरना सीखूंगा, ठीक है, प्लान कर लिया। प्लान करने में क्या जाता है, तो उन्होंने वाई एम सी ए पूल चुना, ठीक है, और वहां पर उन्होंने सोचा कि भाई यहाँ पर मैं स्विमिंग सीखूंगा। पूल में स्विमिंग करने का उन्होंने क्यों सोचा? क्योंकि सेफ होता है, ठीक है, और केवल नौ फीट गहरा था एंड टू और three feet deep at the shallow ends. अब जैसे पूल होता है वो इस तरीके से होता है, ठीक है, तो ऐसे गहरा जाता है वो, है ना, तो यहाँ पर तो दो तीन फीट की गहराई थी और फिर ऐसे जाते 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 नौ फीट की गहराई तक आ गए, ठीक है। Yakima River chosen because it was not chosen because it was treacherous, claimed many lives. अब वहां पर याकिमा रिवर भी थी, तो नदी में तैरने क्यों नहीं जाना चाहा, पूल में ही क्यों चूज किया? वो इसलिए क्योंकि वो बहुत ज्यादा ट्रेचरस मतलब खतरनाक भयंकर नदी थी। कई लोगों के डूबने के रोजाना समाचार में आ, मतलब रोजाना समाचार आते रहते थे। तो उसकी मम्मी ने उनको साफ मना कर दिया, बोले कहीं भी चला जाए याकिमा रिवर मत जाइए, रोजाना टीवी पे खबर आती रहती है उसकी, ठीक है। उसके बाद author got a pair of water wings. Water wings मतलब आपने देखा होगा पानी में जब तैरते हैं, ठीक है, तो वो एक होते हैं वो इस तरीके के, मतलब ऐसे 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 इस तरीके के विंग्स देखे होंगे, इन्हें पैरों में पहन लेते हैं, वो उन्होंने ले लिए। Hated to walk into it with skinny legs. अब ना भाई पूल में जाना है तो कपड़े वपड़े उतार के जाना पड़ता है। अब अपने तो डगलस जी थोड़े अरे मतलब शर्मीले टाइप के थे कि यार शर्म आती है, और पतले दुबले से थे, पतली पतली टांगे, बोले मेरे इतना सेक्सी हॉट फिगर लेके मैं कैसे जा सकता हूँ बताओ, इतना हसीन लगता हूँ मैं, मैं कैसे जाऊँ भाई बाहर। तो बट ओवरकेम हिज प्राइड. तो उन्होंने क्या किया, अपना अपना ये जो आ, अपनी ये जो इज्जत थी उसको थोड़ा सा उन्होंने साइड में रखा कि कोई नहीं यार चला जाता हूँ, है ना, कोई नहीं यार चला जाता हूँ। सो ठीक है, वो वहां पर चले गए। सबसे पहली चीज कि उन्हें ना पानी से इतना डर क्यों लगता था, इसके बारे में जानते हैं। तो उन्होंने बताया कि बचपन में एक बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस उनके साथ हुआ था जिसकी वजह से वो पानी से दूर रहते थे, एवर्जन मतलब दूरी बनाए रखते थे। एक बार वो अपने पापा के साथ, उनके पापा उसको कैलिफोर्निया के एक बीच पर ले गए जब वो तीन से चार साल का था, और वहां पर जो वेव्स थी, जो लहरें आई थी, अब वो छोटा सा बच्चा था, लहर कोई तेज आ गई होगी, लुढ़क गया उस लहर के अंदर, ऐसे टांगे ऊपर हो गई भापड़े की, ठीक है, और पूरा पानी जो है वो उसके मुंह पर है ना। तो अभी उसको सांस नहीं आई, फिर तीन चार साल बच्चा डर जाता है यार, बहुत काफी छोटा होता है, तो उसे तब से डर लगने लगा था पानी से। और पापा उसके वहां खड़े खड़े हंस रहे, बोले गिर गया, ठीक है। So terror in his heart, तो उस चीज का ना डर कहीं ना कहीं उसके दिल में बस गया। बच्चा तो था ही, पता नहीं, समझ नहीं पाया सिचुएशन को। Years later, unpleasant memories revived at YMCA pool. अब YMCA pool में गया है तैरना सीखने के लिए, तो वहां पर भी उसको वो जो बुरी मेमोरी थी कैलिफोर्निया बीच की, वो बार बार याद आ रही थी। Childhood fear of water stirred once again, और बचपन का पानी का ये जो डर था घूम गया दिमाग में वापस से। Began to gather confidence. अब धीरे धीरे कैसे उनके अंदर कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ कि भाई मैं तैरना सीख सकता हूँ। Paddled with his new water wings, नए नए वाटर विंग्स जो लाया था उनसे मस्त पैडल वैडल करके, ठीक है, थोड़ा बहुत सीख रहा था, आ, कम कम गहराई तक ही रहता था। Try to learn by aping other boys, aping मतलब नकल करना। वहां पर कुछ और बाकी के लड़के भी थे, उनको देख देख के कोशिश करनी चाहिए उसने कि यार इनको देख लेता हूँ ये कैसे कर रहे हैं, ठीक है, नकल कर करके उनसे सीखने की कोशिश की। प्रैक्टिस ट्वाइस ट्वाइस और थ्राइस ऑन डिफरेंट डेज, अलग अलग दिनों पे दो से तीन बार वो प्रैक्टिस करते। एंड गैदर्ड कॉन्फिडेंस, धीरे धीरे करके उसके अंदर थोड़ा थोड़ा मतलब पानी का डर खत्म हो रहा था, ठीक है। अब ये सब चल ही रहा था, ये उनकी दो चार दिन में कर लेते थे प्रैक्टिस, दूसरों की नकल करके देख लेते, काफी एक स्ट्रगल सा था, ठीक है, मैनेज कर रहा था लड़का हमारा विलियम जी। और अभी उनकी ये जर्नी तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया उनके अंदर कि यार कोई नहीं, पानी तो यार मैं कर सकता हूँ यार। अब अब आ गया एक बढ़िया सा अपना लड़का, है ना। और ये मस्त उसकी बॉडी, और बॉडी में अनिल कपूर की तरह यहां से लेकर पूरे में बाल ही बाल, अजीब सा लड़का, बड़ा हट्टा कट्टा लंबा, अट्ठारह साल का लड़का आता है। एक दिन हमारा डगलस बैठा हुआ था पूल में, ऐसे ही आराम से ऐसे बैठा था भाई अपने, तो कोई दिक्कत ही नहीं, चुपचाप बैठा हुआ था। और इतने में ही वो बच्चा आता है, उसने सोचा यार बाकी लोग आ जाएंगे, कोई भी नहीं था वहां पे उस समय, उसने सोचा बाकी लोग आ जाएंगे तब मैं जाऊंगा, डरता था ना पानी से। Lacked courage to go in alone, अब अंदर पानी के जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी, इतना करेज नहीं था। Waited for others to come, तो बैठा हुआ इंतजार कर रहा था कि भाई जब बाकी के लोग आ जाएंगे तो मैं चला जाऊंगा। इतने में एक अठारह साल का लड़का आता है, had thick hair on chest, है भारी घने घने बाल उसकी छाती पर, बल्जिंग मसल्स ऐसे निकलते हुए डोले शोले, एंड स्ट्रॉन्ग फिजिक, काफी हट्टा कट्टा बंदा है, ऐसे टाइप का लगा लो, ठीक है। ऐसा एक लड़का आता है, उसने क्या किया, that boy tossed the author inside the pool. उस बॉय ने, उस लड़के ने हमारे डगलस को उठाया। अब हमारा डगलस पतला दुबला बेचारा, कहाँ उस हट्टे कट्टे आदमी के सामने टिकने वाला था, तो उसने उसको उठाया और ये करके पानी में डाल दिया और हमारा डगलस सीधा नीचे पूल में। और पता कहाँ फेंका भाई, कम गहरी तरफ फेंक देता यार, तेरे को मजे कर रहे थे तो, भाई नौ फीट पर ले जाके फेंका है, जहां नौ फीट की गहराई थी वहां ले जाके फेंका। Douglas fell into the water in a sitting position. अब बैठा तो था ही, बैठा का बैठा ऐसे पटका होगा, सिटिंग पोजीशन में ही नीचे वो चला गया अपने बढ़िया नौ फीट वाली गहराई में। अब जो बात बताऊंगी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो आपके साथ ऐसे मान लो एकदम से हो जाए तो, डगलस को पानी में फेंक तो दिया, डर उसको लगा एकदम से, लेकिन उसका, उसने अपने आप को इतना कॉन्शियस रखा कि दिमाग का काम करना बंद नहीं हुआ उसके। देखना क्या, Douglas plan to save himself, पानी में गिर गया भाई साहब, पानी में गिरने के बाद जिससे उसे सबसे ज्यादा डर लगता है भाई साहब, उसके बाद भी वो क्या कर रहा है, उसके बाद वो प्लान बना रहा है दिमाग में। सोचो कितना जबरदस्त बंदा है। Went at once to the bottom, सबसे पहले एक बार गया नीचे बॉटम में। Frightened but not frightened out of wits, डरा हुआ था पर इतना डरा हुआ नहीं था कि अपना दिमाग खो दे, उसने दिमाग को काबू में रखा। और यही बात होती है, हमेशा अपने आप को ऐसे ट्रेन करो, दिमाग आपके साथ ना खेले, आप दिमाग के साथ खेलो। Plan to make a big jump upward and come to the surface. अब बड़े दिमाग से उसने प्लान बनाया कि क्या करूंगा, नीचे पहुंचूंगा, नौ फीट की गहराई है, नीचे जाऊंगा, जंप लगाऊंगा ऊपर की तरफ और सरफेस तक आ जाऊंगा, ऐसे लेट जाऊंगा और डिचक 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 ऐसे ऐसे फ्लोट करके कॉर्क की तरह किनारे तक चला जाऊंगा। आय हाय, प्लान तो बढ़िया लग रहा है सुनने में, मत समझने में। अब अप्लाई करना भी तो है, और अप्लाई करने के बाद काम करना भी तो जरूरी है प्लान का।
अब उसने यही सोचा कि to lie flat on it, ऊपर आऊंगा, फ्लैट ऐसे लेट जाऊंगा और पैडल करके पूल के एज तक पहुंच जाऊंगा और अपने आप को बचा लूंगा। प्लानिंग कर ली भाई बढ़िया तरीके से उसने, कोई दिक्कत नहीं, अच्छा प्लानिंग करनी तो अच्छी बात है। Went down to the bottom, पहुंचे बॉटम पे हमारे Douglas ji. Nine feet appeared like ninety feet. अब यार सांस ही नहीं आ रही होगी बंदे को, पहले डर इतना लगता है। नौ फीट उसको नब्बे फीट जैसे लग रहे थे, नौ फीट उसको नब्बे फीट जैसे लग रहे थे। His lungs were ready to burst, उसके फेफड़े फटने को हो रहे थे, सांस नहीं आ रही थी ना। एंड हिट द बॉटम, अब उस समय वो जाके उसने बॉटम को हिट किया। Summoned up all his strength, सारी अपने अंदर की जितनी भी ताकत थी उसने इकट्ठा करी। Made a great spring upward, और बहुत जबरदस्त, जैसे अपना ये डॉगी दिख रहा है, ये पूरी जान लगा रखी है ऊपर कूदने के लिए, ऐसे हमारे डगलस ने भी पूरी जान लगा दी ऊपर कूदने में। अब उसने अपनी सारी स्ट्रेंथ इकट्ठा की, अपनी पूरी जान लगा दी, क्या करने के लिए, ऊपर की तरफ उछलने के लिए। उसने सोचा था कि मैं ऊपर सरफेस तक आऊंगा कॉर्क की तरह, कॉर्क ये लकड़ी की होती है, हल्की होती है तो ऐसे ऐसे फ्लोट कर जाती है पानी पे, लेकिन उसका उल्टा हुआ। अब यार प्लान तो बना लिया, बड़ी जल्दी में बनाया था ना, तो हुआ उसका उल्टा। उसने जंप तो ये मारी थी पूरी अपनी जान लगाने के बाद, केम अप स्लोली, उसने सोचा था सरफेस तक पहुंच जाऊंगा, थोड़ा सा ही ऊपर आ पाया, पूरा ऊपर नहीं आ पाया। Open his eyes and saw only water, और उसने जब जंप मारने के बाद अपनी आंखें खोली तो देखा पानी ही पानी है चारों तरफ। भाई साहब ग्रू पैनिक ही, पैनिक करने लगा कि यार ये तो काम नहीं कर रहा। Effort to grab a rope, अब हाथ पैर मारने लगा, ठीक है, लाइक this, कि भाई कोई रस्सी वस्सी पड़ी हो तो ही हाथ में आ जाए, लेकिन पानी के अलावा कुछ भी हाथ में नहीं आ रहा था। But his hand clutched only water, लेकिन उसके हाथों ने केवल क्या पकड़ा, पानी पकड़ा, पानी मतलब कुछ हाथ में उसके नहीं आया। ये जो वाई एम सी ए पूल का इंसिडेंट है Deep Water में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है, इसी पे बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं क्योंकि यही मेन चीज बताई गई है। फेल्ट सफोकेटेड, अब घुटन होने लगी, सफोकेशन होने लगी, सांस नहीं आ रही थी, सो लॉस्ट हिज ब्रेथ, सांस फूल गई, खत्म हो गई, फेफड़ों में दर्द हो रहा है, हेड थ्रॉब, दिमाग एकदम सन्न हो गया है, ठीक है, फेल्ट डिजी, बेहोशी टाइप का फील हो रहा है। Still remembered the strategy to jump up, लेकिन भाई पीछे नहीं हटा अपना लड़का, बोला कोई बात नहीं। नीचे जाने की उसकी जो जर्नी थी उसके दौरान उसको ये सब फीलिंग हो रही थी। उसने जंप मारा, आंखें खोल के देखी चारों तरफ पानी पानी, हाथ पैर झटपटाए, कुछ नहीं मिला, वापस नीचे जाने लगा। नीचे जाते समय सर झन्ना आ गया, ठीक है, फेफड़े फट रहे हैं, सांस नहीं आ रही है, हालत बुरी है, लेकिन प्लान याद था। प्लान क्या था कि भाई फिर से नीचे जाऊंगा, फिर से जंप मारूंगा।
कंप्लीटली टेरिफाइड, बुरे तरीके से डरा हुआ है, हालत खराब है। वाटर ऑल अराउंड, चारों तरफ पानी है। स्टार्क टेरर सीज्ड, उस गंदे घिनौने डर ने उसको सीज, जकड़ लिया था। अनेबल टू स्क्रीम, चिल्ला भी नहीं पा रहा था, चिल्ला भी नहीं पा रहा था, अंदर से आवाज नहीं निकल रही थी। फेल्ट एज इफ पैरालाइज्ड, और उसको ऐसा फील हो रहा था जैसे मानो मुझे पैरालाइज हो गया हो, मेरे हाथ पैर काम करने बंद कर गया। His heart and pounding in his head made him feel that he was alive. अब उसका दिल इतनी जोर जोर से धड़क रहा था, ठीक है, और उसके दिमाग में अजीब सी वो चीजें चल रही थी, केवल उन चीजों से उसे पता था मैं अभी जिंदा हूं, बस हाथ पैर काम करने बंद कर चुके थे। अनदर एफर्ट टू सर्वाइव, अब उसने एक और प्रयास किया अपने आप को बचाने का। Terrified but did not lose reason, डरा हुआ था लेकिन अपनी हिम्मत नहीं खोई उसने, उसको पता था मुझे अभी डर से काम नहीं चलेगा, जिंदगी बचानी है तो। Jumped up with all his strength, वापिस से नीचे पहुंचा, वापिस ऊपर छलांग लगाई पूरी अपनी स्ट्रेंथ से। डिड नॉट सक्सीड, फिर भी सफल नहीं हुआ। ट्रेम्बल्ड विद फ्राइट, अब डर और ज्यादा बढ़ गया। His arms and legs did not move, क्योंकि अब तो क्या है, सांस फटने वाली है, और ज्यादा पैनिक कर गया है ना, तो हाथ पैर काम करने वापस से बिल्कुल बंद कर दिए। अब nothing happened and went down for the third time, और अब कुछ भी नहीं हुआ और तीसरी बार वापस से वो पानी में नीचे जाने लगा। Gave up all efforts to survive, जब वो वापस से नीचे पानी में जाने लगा तो उसने अपनी सारी की सारी उम्मीदें छोड़ दी। Lost all hope, felt relaxed, बिल्कुल रिलैक्स फील कर रहा था। Fear and terror wiped out, कोई डर नहीं लग रहा, कोई टेरर नहीं है, कुछ नहीं है। कहने का मतलब बेहोश हो गया है पानी में, कॉन्शियस नहीं है, मरने वाला है। No panic, felt quiet and peaceful, बिल्कुल पैनिक नहीं कर रहा, एकदम क्वाइट, एकदम peaceful. Felt drowsy and passed into oblivion, drowsy feel हुआ उसको, मतलब थका हुआ, सुस्त फील हुआ उसको, ठीक है, और इसे ऐसे लगा कि मैं किसी दूर, अब इस दुनिया में नहीं हूँ, ऑब्लिवियन में इस, इस समय से पार चला गया हूँ। क्या मर गए? मर जाते तो ये स्टोरी कैसे लिखते, है ना। रीगेन्ड कॉन्शियसनेस, वापस से एकदम उनको होश आया। और जब अब की बार उनको होश आया तो वो कहाँ थे? पूल के बाहर थे, मतलब उनको रेस्क्यू कर लिया गया, बचा लिया गया। Lay on his stomach beside the pool vomiting, तो जब उनकी आंखें खुली उन्होंने देखा कि वो पूल के साइड में लेटे हुए हैं और उल्टियां कर रहे हैं। The big bully said that he was simply fooling. अब वो जो लड़का था हट्टा कट्टा, उससे पूछा गया कि भाई क्या किया ये तूने? उसने बोला मैं तो मजाक कर रहा था, तेरे मजाक के चक्कर में इंसान की जान चली जाती, इसलिए ऐसा मजाक कभी भी किसी के साथ नहीं करना। अभी जो वाईएमसीए पूल पर इंसिडेंट हुआ उससे हम ये सीखते हैं कि जब उनको पानी में धकेल दिया गया, फर्स्ट ऑफ ऑल उनका उनके दिमाग पर कंट्रोल था, पैनिक कर रहे थे, सब कुछ कर रहे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने स्ट्रैटेजी बनाई। एंड तक उन्होंने फाइट किया। उनको सांस नहीं आ रही थी, कुछ भी उनके साथ सही नहीं हो रहा था, उनकी स्ट्रैटेजी काम नहीं कर रही थी, फिर भी उन्होंने होप नहीं हारी। कब तक? जब तक बॉडी बिल्कुल ही खत्म हो गई, जब सांस आना ही बंद हो गया अपने आप को उन्होंने फिर लूज छोड़ दिया, है ना। लेकिन वो तब तक लगातार मेहनत करते रहे जब तक वो बिल्कुल बेहोश नहीं हो गए। Was taken to the locker room, escaped death. Locker room तक ले जाया गया और उस दिन उनको बचा लिया गया। वो होता ना, मौत को छूकर टक से विलियम डगलस जी वापस आए थे। Efforts of this unpleasant experience, effects of this unpleasant experience. अब ये जो उनके साथ हुआ, बचपन का ही डर इतना ज्यादा था कि अब तक पूल में नहीं जाया करते थे, तो ये सोचो कि अब ये जो इतना भयंकर कांड इनके साथ हो गया, अब ये कितना ज्यादा डरेंगे। Walked home but weak and trembling, घर गए पर बहुत ज्यादा कमजोर और कांपते हुए फील कर रहे थे अपने आप को। Shook and cried on bed, घर गए और काफी ज्यादा रोए, ठीक है, बहुत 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 रोए। Could not eat that night, उस रात खाना नहीं खाया। Haunted by fear for days, कई दिनों तक वो डर उनको डराता रहा। स्लाइटेस्ट एक्सर्शन अपसेट हिम, कोई भी थोड़ी सी बात हो जाती, थोड़ा सा भी उनके ऊपर अगर दबाव आ जाता या प्रेशर आ जाता किसी भी चीज का या कुछ भी हो जाता तो बिल्कुल मतलब बौखला से जाते वो। Felt wobbly in knees and stick to his stomach, और घुटने कांपने लग जाते, ठीक है, और पेट ऐसे अजीब सा मतलब लगने लग जाता उनको, तो काफी बुरा हाल उनका हो गया था। अ फ्यू इयर्स लेटर, अब कुछ सालों बाद, कई साल उनके ऐसे ही बीते। Fear of water seized him, कुछ सालों बाद भी ये जो फियर था वाटर का वो कहीं ना कहीं उन्हें जकड़ लेता था। Unpleasant experience of his pool terrorised him, और पूल के अंदर जो उनके साथ एक बुरी घटना हुई वो तो उनको कहीं ना कहीं डराती ही थी। Joy of fishing, boating, canoeing, boating, swimming marred by fear. और ये जो मजे होते हैं, जितने भी वाटर स्पोर्ट्स होते हैं, वो सब चीजों के मजे नहीं कर पा रहे थे। फिशिंग नहीं कर पा रहे थे, बोटिंग नहीं कर पा रहे थे, कैनोइंग, कैनोइंग ये होता है, ठीक है, ऐसी एक छोटी सी बोट होती है, इससे ये पानी में घूमते रहते हैं। ये सब चीजें वो नहीं कर पा रहे थे, ये डर की वजह से वो सब चीजें उनसे दूर हो गई थी। अब उन्हें लगा यार ऐसे तो जिंदगी नहीं जी सकता मैं, है ना। तो कुछ सालों बाद उन्होंने क्या किया, कुछ सोचा। Haunting fear of water followed him, ये जो डरावना पानी का डर था वो उनके उनको जिंदगी में काफी सालों तक उसका पीछा किया। उस डर ने काफी सालों तक जकड़ के रखा उन्हें। And every way to overcome the fear failed, और कोई भी तरीका उस डर पर काबू पाने का फेल हो रहा था। आगे क्या होगा अब? Decided to overcome his fear, अब उन्होंने ये डिसाइड कर लिया, बोले मैं अपने डर पर काबू पाऊंगा।
पाऊंगा मैं काबू। Hired an instructor in October to learn swimming. एक इंस्ट्रक्टर हायर किया अक्टूबर में स्विमिंग सीखने के लिए। A rope attached to belt put around him. एक रस्सी जो है बेल्ट से लगाकर, ठीक है, अपने चारों तरफ ऐसे लगाई। इंस्ट्रक्टर हायर किया। अब इंस्ट्रक्टर उसे चीजें सिखाएगा तो सही, इंस्ट्रक्टर ने कैसे उसे तैरना सिखाया? पहले उसके कमर पे एक रोप लगा दी इस तरीके से, और वो जो रोप थी वो एक पुली से अटैच थी। The rope went through a pulley that ran on an overhead cable. अब देखो इस तरीके से, ठीक है, कि मान लो यहाँ पर उन्होंने पकड़ा हुआ है, ये इंस्ट्रक्टर है, यहाँ पर ये मान लो हमारे डगलस है, ठीक है, और डगलस को क्या किया हुआ है, बांधा हुआ है, और ऐसे एक पुली है, ठीक है, तो इससे वो खींच सकते थे उसको बहुत आसानी से अगर कुछ भी उसके साथ होता तो। The rope went through a pulley then ran on an overhead cable. ये ठीक है, समझ में आ गया। The rope went through a pulley and then over, हाँ, with the help of pulley went to and fro in the pool. अब उस पुली की मदद से, इसकी मदद से टू एंड फ्रो, आगे पीछे आगे पीछे वो ट्रैवल कर पा रहे थे, मतलब स्विम कर पा रहे थे पूल के अंदर। तो उनके अंदर ये डर नहीं था कि अभी तो मुझे किसी ने पकड़ा हुआ है, इंस्ट्रक्टर ने पकड़ा हुआ है, कुछ होगा तो मैं क्या कर सकता हूँ, बच सकता हूँ। प्रैक्टिस फॉर वीक्स टुगेदर, और इंस्ट्रक्टर ने और डगलस ने काफी हफ्तों तक इसी तरीके से प्रैक्टिस किया, पानी में इधर उधर आगे पीछे जाने का। After three months practice fear started fading. धीरे धीरे तीन महीने की प्रैक्टिस के बाद डर गायब होने लगा। सोचो तीन महीने लगे, तीन महीने। Learn to inhale and exhale, फिर उन्होंने सांस लेना और छोड़ना, पानी के अंदर सांस कैसे लेना है और छोड़ना है वो सिखाया उनके इंस्ट्रक्टर ने। Gradually shed part of the panic, अब धीरे धीरे करके उन वो जो पैनिक करते थे पानी में सांस ना आने की वजह से वो कम हुआ। Initially legs were stiff but gradually relaxed. शुरुआत में जब पानी में जाते तो लेग जो है वो एकदम स्टिफ हो जाते, ऐसे जकड़ जाते, मूव नहीं करते, पर धीरे धीरे करके वो लेग्स भी पानी में रिलैक्स होने लगे। ये क्या हुआ, ये एक पूरा प्रोसेस था, इंस्ट्रक्टर ने धीरे धीरे करके उनको इस तरीके से सब कुछ सिखाया। अब अप्रैल के अंदर Douglas became a swimmer. In April the instructor told him that he could swim. April में इंस्ट्रक्टर ने क्या बोला, बोले अब तू बढ़िया स्विमर बन चुका है, अब तू स्विम कर सकता है। Could dive off and swim the length of the pool. अब उस समय तक डगलस बढ़िया परफेक्ट हो गए थे, एक जगह एक मतलब एक एंड से दूसरे एंड पर वो इजीली जा पा रहे थे स्विम करके अपने आप बिना रोप के। ग्रेजुअली बिकेम अ स्विमर, और धीरे धीरे करके ऐसे वो एक तैराक बन गए। Try to swim alone while alone in the pool. अब उन्हें ये लग रहा था कि यार अभी तो इंस्ट्रक्टर सामने है, शायद इस वजह से मैं कर पा रहा हूं। अब अगर मान लो कल को इंस्ट्रक्टर सामने ना हुआ, क्या मैं तब कर पाऊंगा? तो उसने बहुत सी बार ऐसे टाइम पर भी प्रैक्टिस की जब इंस्ट्रक्टर सामने नहीं था, जब वो अकेला था पूल में। शेड ऑफ फियर, तो ये अकेले होने का फियर भी उन्होंने अपने अंदर से निकाला। वेंट टू लेक वेंटवर्थ, अब यूएस के अंदर एक लेक है लेक वेंटवर्थ, वहां पर वो गए, swam 2 miles across the lake, 2 मील तक उन्होंने स्विम किया, ठीक है। Successfully tried crawl, breast stroke, side stroke and back stroke. वही सारे तरीके अपना लिया। मतलब होता है ना कि अलग अलग, जैसे ये होता है फ्री स्टाइल, ये बटरफ्लाई, ये बैक स्ट्रोक, उल्टे होके लेटना, साइड टेढ़े होके तैरना, ऐसे तैरना, वैसे तैरना, ब्रेस्ट स्ट्रोक ऐसे ऐसे करके तैरना, जो भी स्ट्रोक्स थे अलग अलग सब उन्होंने ट्राई किए और वो पूरा तैर कराए। ये कंफर्म करने के लिए कि क्या मेरा डर खत्म हो गया है, ठीक है। उन्हें ये लगा कि मान ले मैं कहीं अगर और स्विमिंग करने चला गया, क्या मुझे बीच में कहीं डर लगेगा, क्या बीच बीच में वो डर आएगा? यस, बीच बीच में उनको वो डर वापस से सताता, बीच बीच में कभी कभी वो डर वापस आता और उस समय वो उस डर को बोलते कि क्या आ गया तू वापस से मुझे डराने के लिए, मैं डरता नहीं हूं। और उस डर को काबू पाने के लिए वो और तैरते और तैरते। Only once terror did return but he overcame it. एक बार केवल बीच में टेरर, एक डर ने उनको सीज किया था, लेकिन वो वहां पर जोर से चिल्लाए और उस डर से बात की कि तू क्या सोचता है तू मुझे रोक सकता है? भाई नहीं। Dived and swam across warm lake back from the other shore, और फिर डाइव मारा, तैरा पूरा वार्म लेक को, ठीक है, back from the other shore, दूसरे किनारे से वापस भी आए। सक्सीडेड इन हिज एक्सपेरिमेंट. ये उनका एक अपने आप में एक्सपेरिमेंट था। क्या एक्सपेरिमेंट? कि मैं देखता हूं पूल में ही मैं तैर पाता हूं या मैं बाहर जाके भी कहीं तैर पाता हूं। Conquered his fear of water, और इस तरीके से उन्होंने अपना ये जो पानी का डर था ये कॉन्कर कर लिया, जीत लिया। A great truth dawned upon him, और एक बहुत बड़ी सच्चाई कहीं ना कहीं उनको समझ में आई। वो सच्चाई क्या थी? Peace in death, terror only in the fear of death, experienced both the sensation of dying and the terror that fear of it could produce. This increased his will to live. देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना, विलियम डगलस ने ही ये बात कही है इसी चैप्टर में कि आपको केवल एक चीज से डर लगना चाहिए और वो है डर। डर। All you have to fear is fear itself, क्योंकि डर के आगे ही जीत है, राइट? सो, उन्होंने क्या क्या एक्सपीरियंस किया था? सबसे पहली बात तो ये एक्सपीरियंस कर चुके थे कि डेथ जो है उसमें बहुत पीस है, ठीक है। Once once you are dead then you won't feel anything, शांति ही शांति है, क्योंकि वो वो एक्सपीरियंस कर चुके थे पूल में। Terror only in the fear of death, डर केवल कहाँ है, आतंक केवल कहाँ है? हमें वो जो मरने से डर लगता है ना, वही रियल डर है। डर मरने के बाद तो शांति ही शांति है, तो मरने के बाद का डर नहीं है। डर कब तक का है? मरने का ही तो डर है। यही समझा रहे हैं कि हमें डर कब तक लग रहा है, हमें मरने से ही तो डर लग रहा है, मरने के बाद तो शांति ही शांति है, क्योंकि वो फीलिंग वो ले चुके थे जब पूल में उस बच्चे ने उनको धक्का मारा।
Experienced both the sensation of dying, मरने का भी एक्सपीरियंस ले चुके थे, and terror that fear of it could produce, और मैं मर जाऊंगा इस डर से जो आतंक बनता है दिमाग में, वो भी एक्सपीरियंस कर चुके थे। ठीक है, पानी में जब वो हाथ पैर मार रहे थे तब उन्हें क्या डर लग रहा था कि मैं मर जाऊंगा, उस डर की वजह से वो ज्यादा पैनिक कर रहे थे। और जब उनकी कोई भी ट्रिक काम नहीं की तो उन्हें वो डेथ लाइक एक्सपीरियंस भी हुआ जिसमें उन्हें पता चला कि ये यहाँ तो काफी शांति है ब्रो, ये तो मस्त है। तो डेथ भी एक्सपीरियंस कर चुके थे जिसमें उन्हें पीस फील हुआ, और मरने का डर भी एक्सपीरियंस कर चुके थे। This increased his will to live, और कहीं ना कहीं इस चीज ने उनकी जो विल थी उसको, जीने की जो इच्छा थी उसको बढ़ाया। और ये था हमारा deep water चैप्टर। एक बार चैप्टर को डिटेल में line by line, word to word जरूर पढ़िएगा, उससे चैप्टर और ज्यादा क्लियर हो जाएगा, और जो छोटी छोटी डिटेल्स हैं चैप्टर की वो आपको पता चलेंगी, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चैप्टर के सारे की पॉइंट्स मैं यहाँ पर लेकर आई थी, आप लोग इन सभी की पॉइंट्स को ध्यान में रखेंगे तो आप एक अच्छा आंसर फ्रेम कर पाएंगे। Bye bye guys, take care, all the best and see you in the next class.